नमस्कार दोस्तों आप जबिकर स्वागत हैं आज आख लिए मैंने रखा हुआ है SVI Life का Retire Smart Plus प्लान यह एक पैंसन प्लान है जो की यूलिप केटगरी में आता है और SVI Life में पैंसन प्लान की बात की जाए तो यह एक यूलिप केटगरी का टॉप मोस्ट प्लान है और सबसे ज्यादा देखता है लेकिन इस प्लान में अगर सेल की बात की जाए तो जो मैंने किया हुआ है यह कहीं न कहीं इसमें उस तरीके से प्लान को सेल नहीं किया गया जो इसका प्रपज है वो प्रपज इसकी सेल में नहीं होता है और यह दूसरे तरीके सेल किया जाता है तो यूग लूजपूल लेके उसका दुरूपियों करते हैं और कस्टमर के हिसाब से अगर बात की जाए तो जो बैनिफेट उन्हें इस प्लान मिल सकता है वो बताया ही नहीं जाता है तो उन्हें भी एक सोट कर दिखता है तो आज मैंने वह पुएंट कुछ ऐसे रखे हुआ है यह प्लान eigenlijk में किस परपज के हिसाब से बनाया गया है और उसे अगर सील किया गया है और आपने लिया है तो उसमें आपको क्या बताया गया है और क्या इसके अंदर बास्तों में आपको मिलने वाला है तो यह सारी चीजें हैं तो सबसे पहले इसके देखते हैं basic parameter क्या है है जिसके अंतरकरता प्लान में आ सकते हैं और मातिवत करेंगे इसके म्लान के जो तोपिक है जो आपको समझने ज़रूरी है अगर आपने फ्लान लिया है तो यह आप इस प्लान को लेने वाले है तो चुकि इनमे कही न कही kurइश sudah प्रफ़ा है कुछ ऐसे पॉइंट है जो आपको जानना जरूरी है आई स्टार करते हैं अब से महले रहते हैं इसकी इंट्रीज की बात करें तो यह चुकि पैंसर प्लान है तो और पैंसर प्लान इस तरीके से रखा गया है ताकि आप इसमें आप समय रहते हैं यह जब आप सर्विस कर रहे हैं तो इसमें आप इंट्री करें और एक अच्छा खासा कॉर्पस तयार करें दिरिंग दपिरियद ऑप यूर सर्विस और उसके बाल में आप यहां से एक अच्छा खासा पैंसर अबाउंट अपना गोल्डन लाइव के लिए गोल्डन इयर्स के लिए कोई भी इस प्लान में आ सकता है पॉलजी टर्म कम से कम 10 साल का और ज्याद़ ज्याद़ पैंटिस साल का अप ले सकते हैं और उससे पीछे आते हैं तो फिर आप मैग्जुम कोई भी आपको यहां पर मैच्छोटी लेनी है मैच्छोटी का मतलब यह नहीं है कि आप पैसाल कि यहां से चले जाएंगे मैचोटी के मतलब यह कि आप वहां पर पैसा देना बंद करके आपका जो भी वहां फंड बढ़ रहा है जो कॉर्पस बन रहा है वो कॉर्पस बनना यहां पर क्लोज जाएगा फिर आपको पैंशन लेनी पड़ेगी प्रिवियम के बात ही जाए तो प्रिवियम मोड जैसे कुछ लोग या जो मंतली मोड में लेना चाहते हैं तो मंतली मोड में अगर अगर आप रेग्लर नियुम लेना चाहते हैं तो आप यहां पर तीन जार परमत में आ सकते हैं और अगर लेंटेट प्रिवियम में आप बंतली मोड में ले रहे हैं तो फिर आपको पांस जार कम सकम महीने में देना पड़ेगा यह तो इसके बेसिक परमिटर है यह बस एक पताना रहता है तागि आप समझ सकें कि इसमें कौन प्लान में आ सकता है अगर आप अड़िवाइजर हैं या मेनेजर हैं जो इस विडियो को देख रहे हैं तो आपको यह पता होना सकी कम सकम कि कि किसे यह प्लान हम दे सकते हैं लेकिन प्लान देने के बाद में इसका इसमें रहती हैं वो समझना ज्यादा जरूरी है तो मैं यहाँ पर आते इसके पार्ट पर यह थोड़ा सा important है तो सबसे पहले इस प्लान का उद्देश कहा है प्लान का उद्देश है और पैसा एक तकर करके और एक अच्छा अब इसके बाद में जो आपने प्लान का क्या है कॉर्पस एकटा होने के बाद में आपके पास के आप उसी समय पैसले सके अगर आप लेना चाहते हैं या फिर आप थोड़ा आप से बढ़ा सकते हैं तो वह हैं कि इमेडियेट चेहिए या फिडिली लींगि इमेडियेट अण।ो लगा नहीं आप से चाहिए या लें बसअलवा चाहिए तो आप वह आप ले सकते हैं ताइम बढ़ा सकते हैं लेकिन 70 year के आगे नहीं जा सकते हैं अगर आपकी age 70 cross कर रही है और आप referment ले रहे हैं तो वो नहीं मिलेगा 70 की अंदर या 70 तक यहाँ पे आप referment ले सकते हैं फिर आपको pension लेनी पड़ेगी यह है और उसके हाथ में जब एक यह भी रहता है कि हमने पैसा एक खर्टा गिया पूरा policy जब चलाया पैसा हमारा जो हाँ बन गया अब हम पूरा पैसा pension में नहीं डालना चाहते हैं खुछ पैसा हमें चाहिए भी हैं अपने कुछ काम के लिए और उसके बाद में हम कुछ पैसा pension में बचा हुआ डालना चाहते हैं तो उसका एक ratio दिया हुआ है जो भी आपका यहां पर corpus create होगा जो पैसा बनेगा उसमें से आप 60% आपको एक option रहेगा कि आप 60% तक उसमें withdraw कर सकते हैं और बचा हुआ पैसा फिर आपका pension में चला जाएगा अगर आप पूरा डालना चाहते हैं तो पूरा कर सकते हैं या फिर कुछ और जो आपकी मर्जी हो कोई भी रेसी हो बट यह maximum limit है अब corpus create करने के लिए क्या है चुँकि यूलेफ है तो यहाँ पर यह fund दियेगे 7 fund, equity, equity optimizer, growth और top 300 pension यह सारी pension के fund यहाँ पर जो अच्छे हैं इसके अंदर वो मैंने यहाँ पर रख्या हुए जबकि इसमें 7 fund है 7 fund है उनमें से यह charge जो जिनका अच्छा return है वो मैंने यहाँ पर रखा हुआ है तो यह भी थोड़ा प्रवाएंगे, equity optimizer यह 5 साल का average में यह अभी लिया हुआ है जो जून का एनेकजर आया हुआ है उसका है 14.52, equity optimizer 14% इंटरने से पिछले 5 साल का है sorry equity pension का, equity optimizer में आएंगे तो 13.02% का है growth pension में जाएंगे 13.30 और top 300 pension में तो 14.23% यह यहां के 4 fund top है जो अच्छा return दे रहे हैं तो आप इन में से कोई choose कर सकते हैं और भी 3 fund है जैसे bond pension है और money market pension है तो वो उतना जाधा उनका return है नेजली मैंने यहां पर उसे छोड़ दिया है अब एक थोड़ा सा point बिसेई से समझने वाला वो है terminal addition का policy है जाहर सी बात है उसमें आप maturity पे पहुँचेंगे या फिर policy में claim होगा इन दोनों ही condition में यहां पर क्या है एक terminal addition दिया है जो कि mostly ulip में नहीं मिलता है वो इसमें दिया है और वो क्या है 1.5% of total fund value जितनी fund value बन रही है उसका 1.5% आपको extra addition मिलेगा अगर आप की policy में maturity होती है या claim होता है एक example सबोज आपका 1.5% fund value बन रही है तो 1.5% रुपया उसमें आपको extra जोल के दे दिया जाएगा इस policy में चुकि ulip है तो partial bidraw का option दिया गया है mostly pension fund में नहीं होता है इसमें दिया गया है इससे पहले गोर plan का retire smart ये plus करके दिया हुआ है तो retire smart में partial bidraw का option नहीं है वहाँ पे आप surrender कर सकते हैं बढ़ partial bidraw नहीं कर सकते हैं इसमें एक option दिया गया है ये partial bidraw का क्या है जैसे आप जो भी fund आपका वहाँ पे खटा हुआ है उसमें से आप partial bidraw कर सकते हैं और जब partial bidraw करने जाएंगे उस समय जो fund value होगी उसका 25% निकाल सकते हैं और ऐसा करके आप तीन बार इसमें partial bidraw कर सकते हैं और वो तीनों बार उसका कोई certain period नहीं है कि आपको कितने समय के बात करना है आप शाहे तो लगातार तीन कर सकते हैं या रोक रोक के कर सकते हैं वो आपके मर्जी पर डिपेंड करेगा तो यह एक option दिया है और यह बासिर बिड़ो होगया और इसके बाद में एक और चोगी ulip है तो एक रहता है कि switch का सबोच कोई fund आपने choose कर दिया वहाँ चलते आपने equity optimizer ले दिया और आपको लगा नहीं इसका return ठीक नहीं है हमें इस change करना equity pension में आना है तो आपको क्या है यहाँ पर free switch मिलेंगे और वो unlimited free switch है अब कभी भी कितने बाद भी यहाँ से वहाँ पैसा आपना कर सकते है उसका कोई भी charge इस plan में नहीं लेगा लेकिन charge लगते हैं कुछ ना कुछ तो charges की बात की रहा तो main charge हो रहा था एक दिमाग में allocation charge का वो थोड़ा समझ लेते हैं इसे allocation charge में आएंगे फर्स्ट येर आपको इसमें देना पड़ेगा 6% तो बहुत ज़्यादा नहीं है ठीक है 6% यहाँ देना तो लगेगा खर्चा सेकिंड येर में आते हैं तो 4.75% थर्ड येर से और 10 येर ये बीच का जो period है यहाँ पर आपको 4% लगा का चार्जिस देने पड़ेंगे और उसकी बाद में 11 से आगे अगर आप जाते हैं तो 5% का फिर चार्ज आपकर रहे यारी 2.5% तो overall अगर चार्जिस की बात की जाए तो ये medium living के चार्ज है बहुत ज़्यादा नहीं है बहुत कम भी नहीं है एक प्लान के साथ देख जाए तो नॉर्मल पर इसकी चार्जिस है जो आपको यहां पर लगेंगे फंड मेंजमेंट चार्ज जाहर से रहते हैं कोई भी फंड है तो उसे आपको चार्ज रहता है तो 1.35% है इन चारों का बॉन्ड और मनी वार्केट में जाएंगे तो वहां पर फिर 1% और 1.25% है लेकिन अगर आप इसमें आते हैं तो मेरी सलाही रहेगी इन चारों में से कोई ना कोई आप चूज करेंगे और किसी फंड में आप ना जाए चूकि इनका रिटेंट ठीक है और ज्यादा ही दरद यह यूलिप में सभी में होता है किसी-किसी में ऐसा रहता है कि पॉल्सी ले लेते पैसा निकालना है उसके लिए उसके लिए उप्सन क्या है फोल्स रेंडर आप जब भी करेंगे तो जो आपका अमांट बन रहा होगा उस अमांट का यह रेशियो 60 और 40 का उसमें लागू हो जाएगा यह निकि आप 40 परसेंट आपको पैसा पैसल में डालना ही पड़ेगा और साथ परसेंट आप निकाल सकते हैं तो कई बार क्या करते हैं लोग आप इस पॉल्सी को ऐसे देज देते हैं जैसे सबूर्चुग इसमें रिसकेवर जीरो होता है 60 तक का इसका कैइज केटगरीं हैं instantly विल्फ 55 पर के close हो जाते हैं YouTube अब कहीं कहीं अब और लगता है कि पांस साल वार पैसा चाहिए फॉल सरेंडर और फॉलॉल धाएगा एगा उसके 40 परसेंट चलाएगा पैसाट मिलेगा उसे तो फिर वो परिशान होगा बोलेगा यह तो बताया नहीं था तो उस कंडिशन में यह थोड़ा सा आपको समझना ज़रूरी कि यह सर्फ इसमें लागी होगी ही लेकिन अगर आपको कुछ ऐसा करना है कि मैं इसमें पैसा निकालना है और पॉलसी में हम पैंसन में नहीं जाना चाहते हैं या कम से कम पैसा हमारा जाए ज्यादा से ज्यादा में मिलना है तो उसके लिए एक यह उप्षन है जो पार्शिल बिड्रो का यह तीन बार का दिया है 25-25 परचेंट अगर आप आपने उसका 75% तीन बार में निकाल लिया तो पर ही पर ही आपका 37,000 के आसपार निकल गया गया बचा हुआ 13,000,000 उस पर फिर यह 60,40 का यहां पर रेशियो लाग हुआ जाएगा तो आपका एक थोड़ा ही अमाउंट वहां पर जाएगा और मुझल आपको पैसा मिल जाए और इसमें एक कंडिशन और है पैसन फंड में पैसा तभी जाएगा जब आपको 1000 रुपए पर मंत पैसन मिले अगर उससे कम आपका अमाउंट हो जाता है तो फिर पैसा आपका आपके पास में आ जाता है उसके फिर पैसन फंड में नहीं जाता तो यह चीज भी इसमें ला पैसे मिलेगी और जब वो जीवित नहीं रहेगा तो फिर उसका जो पैसा वहाँ पर दिया गया था जिस पैसे की बदले पैसे मिल रही थे वो उसके नॉमनी को रिफंड हो जाएगा यह उप्शन यह कहता है इसी के दाद एक दूसरा उप्शन रहता है वो यह है लाइफ एंड लास्ट सर्वाइबर हंडीट परसेंट इनुटी बिद रिटर्न और पर्शिस प्राइस इसमें कुछ लोग रहते हैं यह नहीं मुझे तो पैसे मिलनी चाहि है तो उनके लिए यह उप्शन अगर सेल्प में यह सोचते हैं कि नहीं मेरे बाद में फिर पैसा वापस मिल ला है तो यह वाला उप्शन उपर वाला लाइफ एनुटी बिद रिटर्न और पर्शिस प्राइस अगर चाहते हैं कि सर्वाइबर जो है उन्हें भी पैसन चाह जाएगा इसके लाबा बहुत सारे और उप्शन होते हैं उनमें किसी में आप ना जाए चुकि वहाँ पर वो रिस्की हो सकता है कुछ अलग लग टाइप के रहते हैं इसमें एक सबसे खतरना अप्शन जो बहुत लगता है वह है लाइफ एनुटी जब तक जीवित देता है तो यहाँ फे बस यह दो उप्शन है इनमें से कोई एक चूस करना है और इस प्लान का जो में अग्देश वह है इस है के से जींब को में देखने को मिलेगा फिलाल अभी इस वीडियो में इतना ही आगे विल्टें दुसे विडियो में तब तक के लिए नमस्कार